तो दोस्तों, जो लोग धनिया का पौधा नहीं देखे हुए हैं, खेत में लगा हुआ, मार्केट तो आप देखे ही होंगे, वह लोग देख ले, काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है। तो आज मैं दोस्तों आप लोगों को धनिया के फ़ायदे के बारे में बताऊँगा। इससे पहले आपको मैं लगा हुआ कच्चा धनिया का फल दिखा देता हूँ, जो सूखने के बाद मार्केट में बिकता है। ये देख लीजिए दोस्तों, ये है धनिया, जो कि झाड़ पे, पौधे पे ही लगा हुआ धनिया है और ये धनिया के फूल है। तो दोस्तों, अब मैं आपको फ़ायदे इसके बताने जा रहा हूँ, ध्यानपूर्वक सुनिए कि यह किस किस बीमारी में उपयोग करने से काफ़ी फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों, सबसे फ़ायदा सबसे पहला फ़ायदा यह है कि पेट के अंदर अगर कितना भी तेज दर्द होता हो तो आप क्या कीजिए 25 ग्राम कच्चा धनिया लेकर चबा लीजिए और एक गिलास पानी पी लीजिए, आपका पेट का दर्द तुरंत तुरंत ठीक हो जाएगा। दोस्तों, धनिया एक ऐसा आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है जो शरीर के अंदर विषैले पदार्थ को शरीर से बाहर निकाल फेंकता है और ब्लड के अंदर अगर विषैला पदार्थ है तो ब्लड को फ़िल्टर कर देता है या खून को साफ़ करता है। तो दोस्तों, धनिया के अंदर विटामिन ई का मात्रा पाया जाता है, जिसके वजह से अगर किसी का बदन कांपता है, थरथराता है, जिसे कपन बाई का बीमारी कहा जाता है तो उस कपन बाई की बीमारी में अगर रेगुलर धनिया और मिश्री मिलाकर सेवन किया जाए तीन महीना तो कपन बाई की बीमारी बिल्कुल ठीक होने लगता है, क्योंकि धनिया के अंदर बहुत तरह तरह के vitamin A, vitamin B six, vitamin C और कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस और आयोडीन भी पाया जाता है, जो कि जख्म को भरने का काम करता है। और दोस्तों, इसी धनिया के फूल के रस निकालकर मधुमक्खी लेकर जाते हैं, मधु के अंदर उतार देते हैं। तो दोस्तों, यहाँ से यह साबित होता है कि जितना फ़ायदा मध के अंदर होता है, उतना ही फ़ायदा धनिया के पौधे में और धनिया के फल में पाया जाता है। तो देख लीजिए दोस्तों, ये धनिया की पत्ती है और ये फूल है। दोस्तों, और भी इसके फ़ायदे मैं आपको बताता हूँ। अगर किसी के पूरे बदन में दर्द होता रहता है रेगुलर तो उसे करना यह है, करीबन 100 ग्राम धनिया ले लेना है और 100 ग्राम धनिया लेना है और उसके साथ में 100 ग्राम मेथी, दोनों को पीसकर पाउडर बनाना है और पाउडर बनाने के बाद में 20 ग्राम उसमें अश्वगंधा मिलाकर सुबह शाम 10-10 ग्राम सेवन करना है गर्म पानी के साथ। तो समझ लीजिए 40 दिन के अंदर आपका जो बदन का पूरा दर्द है ठीक हो जाएगा। और दोस्तों, अगर और ज़्यादा फ़ायदा चाहिए तो उसके अंदर आप नीम का पत्ती भी मिला सकते हैं, जो नीम का पाउडर मार्केट में मिलता है, या फिर नीम का किसी भी पेड़ से थोड़ा पत्ता तोड़कर आप उसके साथ मिलाकर खाइएगा तो बुखार रहेगा, अगर हड्डी के अंदर वो भी निकल जाएगा।
और दोस्तों, और भी मैं फ़ायदा बताता हूँ, बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि एलोपैथिक एंटीबायोटिक दवाई खाते हैं, जिसकी वजह से पेट के अंदर बहुत ज़्यादा गर्मी हो जाता है, मुंह बिगड़ जाता है, खाने पीने की इच्छा खत्म हो जाता है। तो दोस्तों, ऐसा अक्सर लो, उन लोगों के साथ होता है जो मलेरिया या डेंगू का पेशेंट हो जाते हैं। तो मलेरिया के दवा खाने के बाद उनका स्वाद जबान का बिल्कुल बिगड़ जाता है। तो ऐसे लोगों के लिए क्या करना है, करीबन दो चम्मच अदरक का रस और दो चम्मच नींबू का रस और दो चम्मच धनिया का रस, तीनों रसों को मिलाने के बाद छः चम्मच होता है। बस उसमें छः चम्मच पानी मिलाकर पीना है, जिससे जबान का बिगड़ा हुआ स्वाद जो है बिल्कुल सही हो जाएगा और जो मलेरिया टेबलेट खाया हुआ दवा गर्मी है वो भी दूर हो जाएगा। तो दोस्तों, यह धनिया बहुत ही फायदेमंद है, इसका उपयोग कीजिए, हर रोज़ खाने के साथ खाइए, आपके पेट की समस्त बीमारियों को ठीक करेगा और खाना भी जल्दी हजम हो जाएगा और पित्त बीमारी को भी यह दूर करेगा। तो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी मैंने आपको धनिया के ऊपर दिया। अगर मेरी जानकारी आपको पसंद आए दोस्तों तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। नमस्कार, Pahadi ayurvedic.